नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः target with alok online institute में। मैं गौरव निरंजन इसी उम्मीद के साथ आप सभी के सामने उपस्थित हूँ कि आपकी तैयारी को हम और बेहतर बना सकें। हम बात कर रहे हैं आज जो एक बड़ी महत्वपूर्ण भर्ती परीक्षा होने वाली है उत्तर प्रदेश में, Super Tet. इस Super Tet में हमारे यहाँ बैच प्रारंभ हुआ है और उस बैच को ravi sir और alok sir के मार्गदर्शन में संचालित किया जा रहा है। कई सारे बच्चों ने हमारे ऊपर विश्वास किया और उनके साथ मेहनत की जा रही है। अभी कुछ क्लासें चल रही हैं और जो अभी रह गए हैं अभी तक उनको शामिल करने के लिए हमने कुछ क्लासें रोकी हुई हैं। तो जल्दी से जो लोग भी रह गए हैं जल्दी से हमारे यहाँ एडमिशन ले लीजिएगा और हमारे साथ अपनी कामयाबी की यात्रा पर निकल पड़ेगा। आज हम अगर आपसे बात करें तो आज मैं आपसे बात करता हूँ जहाँ से Super Tet में प्रत्येक वर्ष एक से दो प्रश्न आते हैं और टॉपिक का नाम है वायुमंडल। तो हम सबसे पहले समझेंगे वायुमंडल का संगठन क्या है और वायुमंडल की संरचना क्या है, ठीक ना। तो सबसे पहले हम समझते हैं वायुमंडल का संगठन। वायुमंडल का संगठन। अगर देखिएगा हम बात करते हैं कि संगठन क्या होता है। अगर हम बात ये करें कि संगठन क्या होता है, कोई भी वस्तु हो, कोई भी पदार्थ हो, वह जिस तत्व से मिलकर बना होता है उसको उसका संगठन कहा जाता है। उदाहरण के तौर पर मानव शरीर, उदाहरण के तौर पर, उदाहरण के तौर पर क्या हो गया, उदाहरण के तौर पर हो गया मानव शरीर। तो अगर हम मानव शरीर की बात करते हैं कि जो हमारा मानव शरीर है, इस मानव शरीर में ब्लड है, ऑक्सीजन है, जल है, त्वचा है, बाल है, ठीक ना, हड्डी है, लंग्स है, किडनी है, छोटी आंत है, बड़ी आंत है। तो इन सभी की अगर बात करते हैं तो इनके द्वारा मानव का निर्माण हुआ है, इसलिए इन पदार्थों को या इन सभी को हम मानव का संगठन कहेंगे। क्या कहेंगे? मानव का संगठन। तो अगर हम बात करें कि वायुमंडल का संगठन क्या है, तो वायुमंडल में क्या पाई जाती है? वायुमंडल में गैसें पाई जाती हैं। अर्थात वायुमंडल का जो निर्माण है, वायुमंडल का जो निर्माण है, वायुमंडल का जो संगठन है, वायुमंडल का संगठन कौन है? गैस। कौन है? गैस। चूँकि एक से अधिक गैसें पाई जाएँगी इसलिए हम इसको गैस ना बोल के गैसें बोले। अब हम बात करें कि वायुमंडल में कौन कौन सी गैसें पाई जाती हैं और साथ ही साथ उनका प्रतिशत क्या है। तो वायुमंडल में जो सबसे अधिक मात्रा में गैस पाई जाती है, बखूबी ये जानते होंगे आप, लेकिन एक बार मैं रिवाइज करा देता हूँ। वायुमंडल में जो सर्वाधिक मात्रा में गैस पाई जाती है वो नाइट्रोजन है, और नाइट्रोजन जो है अठहत्तर प्रतिशत पाई जाती है। कितने प्रतिशत? अठहत्तर। उसके बाद हमारी ऑक्सीजन होती है, और ऑक्सीजन जो है वो कितने प्रतिशत पाई जाती है? तो ऑक्सीजन पाई जाती है इक्कीस प्रतिशत। ऑक्सीजन कितने प्रतिशत? इक्कीस प्रतिशत। उसके बाद आती है हमारी आर्गन।
और आर्गन गैस 0.93 प्रतिशत, 0.93 प्रतिशत पाई जाती है। उसके बाद आती है हमारी CO2, तो CO2 0.04 प्रतिशत, सॉरी 0.03 प्रतिशत, 0.03 प्रतिशत। और उसके बाद अदर गैसों की अगर हम बात करें, अदर गैसेस, अगर हम अदर गैसेस की बात करें तो 0.04 प्रतिशत, कितना? 0.04 प्रतिशत। और आप इन सबको जोड़ लीजिएगा, और जब आप इन सबको जोड़ लेंगे तो ये कितना निकल के आएगा, तो ये निकल के आ जाता है 100 प्रतिशत। अगर आप इन सभी को जोड़ लीजिएगा तो ये कितना निकल के आ जाएगा, ये निकल के आ जाएगा आपका 100 प्रतिशत, ठीक ना। तो 100 प्रतिशत आप हो जाएगा। तो वायुमंडल में गैसें पाई जाती हैं, और अगर उन गैसों के संगठन की बात करते हैं तो उनका एक परसेंटेज है, ये मात्रा है उनकी, ठीक ना। अब दूसरा बात करते हैं हम वायुमंडल की संरचना, जिसको हम इंग्लिश में स्ट्रक्चर बोलते हैं, आकार। तो संरचना क्या है, जैसे हमने अभी बताया आपको कि हमारा निर्माण जो है, हमारे शरीर का निर्माण जो है, मानव का निर्माण जो है वो मांसपेशियां है, हड्डी है, लंग्स हैं, छोटी आंत है, बड़ी आंत है, ब्लड है, ऑक्सीजन है, त्वचा है, बाल है, ठीक है ना, इन सबसे हुआ। और हमने क्या किया, इन सभी को एक व्यवस्थित क्रम में लगा दिया। जैसे अगर हम अपने शरीर की बात, मानव शरीर की बात करें तो सबसे ऊपर हमारा सिर होता है, फिर गर्दन होती है, फिर धड़ होता है, स्टोमच होती है, जंगा होती है, फिर घुटने होते हैं, फिर पैर होते हैं। बाजू में यहाँ पर दो भुजाएं होती हैं जिनको हम क्या बोलते हैं, हाथ बोलते हैं। यहाँ पर एक ऐसी चोंच के आकार की नाक होती है, यहाँ पर दो कान होते हैं। तो ये क्या है, ये मानव की संरचना है। क्या है ये मानव की संरचना है, ठीक है ना। तो उसी प्रकार वायुमंडल की भी कुछ ना कुछ संरचना होगी। तो मान लीजिएगा ये आपकी पृथ्वी है, मान लीजिएगा ये आपकी अर्थ है, E A R T H अर्थ है, और इस पृथ्वी के चारों ओर, इस पृथ्वी के चारों ओर गैसों का एक आवरण है, और पृथ्वी के चारों ओर गैसों का जो आवरण है इसी को हमने वायुमंडल दिया। और वायुमंडल को हमने कितने परतों में विभाजित कर दिया, पांच। कितने परतों में विभाजित कर दिया वायुमंडल को, तो हमने वायुमंडल को विभाजित कर दिया पांच परतों में, ठीक ना। इन्हीं पांच परतों को आप जानते होंगे, क्षोभ मंडल है, समताप मंडल है, मध्य मंडल, आयन मंडल, तो इन्हीं को हम क्रम से व्यवस्थित कर लेते हैं। चलिए इमेजिन करिएगा, यहां पर हम और आप हैं, और जहां पर हम और आप हैं एक जीरो किलोमीटर। उसके बाद जो सबसे नीचे वाला मंडल होता है, इस मंडल का नाम है क्षोभ मंडल, इंग्लिश में स्ट्रेटो, सॉरी इंग्लिश में ट्रोपोस्फीयर बोला जाता है, इंग्लिश अभी हम लिखेंगे। क्षोभ मंडल के ऊपर जो मंडल होता है क्षोभ मंडल के बाद जो मंडल होता है, इस मंडल का नाम है समताप मंडल। कौन सा मंडल है यहाँ पर? समताप मंडल। और समताप मंडल के बाद जो मंडल होता है, इस मंडल का नाम है मध्य मंडल। और मध्य मंडल के बाद जो अगला मंडल आपका आ जाता है, इस मंडल का नाम है आयन मंडल, आयन आयन मंडल। और आयन मंडल के बाद जो हमारा एक और मंडल बचता है, इस मंडल का नाम है बाह्य मंडल। आयन मंडल के बाद कौन सा मंडल है? तो आयन मंडल के बाद जो हमारा मंडल है, इस मंडल का नाम है बाह्य मंडल। आयन मंडल के बाद कौन सा मंडल है? बाह्य मंडल। तो ये हमारे पाँच मंडल होते हैं, या वायुमंडल को हमने कितने भागों में विभाजित कर लिया? पाँच, ठीक ना। इसको हम थोड़ा यहाँ साइड से लगा देते हैं, चलिए जीरो किलोमीटर, ठीक ना। यहाँ पर समझिएगा, एक क्षोभ मंडल है, हमने इस प्रकार बनाया है, जबकि सब में हमने सीधी सीधी लाइनिंग की तो अंतर होता है, क्षोभ मंडल की ऊंचाई में अंतर होता है। तो एक क्षोभ मंडल है और क्षोभ मंडल के ऊपर समताप मंडल होता है। तो क्षोभ मंडल और समताप मंडल की अगर बात करें तो अगर हम यहाँ से एक रेखा मिला दें तो यहाँ से यहाँ तक की ऊंचाई जो है वो तेरह किलोमीटर होती है, अर्थात यहाँ से लेकर यहाँ तक ये तेरह किलोमीटर होता है। और अगर यहाँ तक की बात की जाए, सतह से यहाँ तक, तो अट्ठारह किलोमीटर होता है। कितना? अट्ठारह। तो क्षोभ मंडल की ऊंचाई कहीं पर तेरह किलोमीटर मिलती है, कहीं पर अट्ठारह किलोमीटर मिलती है। क्यों मिलती है अभी समझाएँगे। उसके बाद समताप मंडल है तो तेरह या अट्ठारह किलोमीटर से चालीस किलोमीटर तक, इस सतह से धरातल से जहाँ पर हमें यहाँ से चालीस किलोमीटर तक के क्षेत्र को समताप मंडल, ठीक है ना। उसके बाद अस्सी किलोमीटर की ऊंचाई पर जाएँगे तो मध्य मंडल मिलेगा। अस्सी के बाद चार सौ किलोमीटर की ऊंचाई पर जाएँगे तो आयन मंडल, और अगर हम इनफाइनाइट चले जाएँगे तो बाह्य मंडल, ठीक ना। समझिएगा अच्छे से एक एक पॉइंट को। यहाँ पर एक रेखा है जो समताप मंडल को क्षोभ मंडल से अलग करती है, ये वाली रेखा, इसको हमने येलो पेन से बना दिया। तो समताप मंडल को क्षोभ मंडल से अलग करने वाली रेखा जो है, जिसको हमने येलो कलर से बनाया है, इसका नाम क्षोभ सीमा होता है। इसका नाम क्या है? ट्रोपोपॉज बोलते हैं इंग्लिश में, इसका नाम क्षोभ सीमा है। अर्थात क्षोभ सीमा समताप मंडल को क्षोभ मंडल से अलग करती है। उसके बाद यहाँ पर एक रेखा है जिसको मैं यहाँ पर येलो कलर से बना रहा हूँ, ये डार्क ऐसा, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है समताप सीमा। इसका नाम, तो इसका नाम है समताप सीमा। और समताप सीमा के ऊपर यहाँ पर एक और लाइन बनाएँगे अभी हम, येलो कलर जो बनाए हैं, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है मध्य सीमा, ठीक है ना, ये होता है। अब एक एक से हमने पूरा डायग्राम फिगर बना दिया, हम एक एक से समझेंगे। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं क्षोभ मंडल की।
इंग्लिश में ट्रोपोस्फीयर बोला जाता है, क्षोभ मंडल, ठीक है ना, क्षोभ मंडल इंग्लिश में ट्रोपोस्फीयर। अगर हम क्षोभ मंडल की बात करते हैं तो वायुमंडल की सबसे निचली परत, एक एक समझिएगा, वायुमंडल की, वायुमंडल, वायुमंडल की सबसे निचली परत या पृथ्वी के सर्वाधिक समीप की परत को, वायुमंडल की सबसे निचली परत या पृथ्वी के सर्वाधिक समीप की परत को, पृथ्वी के सर्वाधिक समीप की परत को, किसकी परत को, वायुमंडल की पृथ्वी के सर्वाधिक समीप की परत को हम किस नाम से जानते हैं, तो हम क्षोभ मंडल के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं, क्षोभ मंडल। अब ये क्षोभ मंडल है, यानी यहाँ पर धरातल है, यहाँ पर धरातल है, और धरातल पर क्या है, क्षोभ मंडल में धरातल है नीचे, और धरातल पर क्या है, कई सारी नदी होंगी, कई सारे जलाशय होंगे, सागर है, महासागर है, धरातल पर ही तो है भाई ये। सूर्य का प्रकाश वायुमंडल की प्रत्येक परत को भेदता हुआ कहां तक आएगा, क्षोभ मंडल तक। और क्षोभ मंडल में जो पानी है, जब वहां पर सूर्य का प्रकाश पड़ेगा तो क्षोभ मंडल के पानी का, यानी क्षोभ मंडल में जो धरातल पर पानी है, वो पानी सूर्य के प्रकाश पड़ने के कारण वो पानी गर्म होगा और उस गर्म पानी का वाष्पीकरण होगा, और गर्म पानी के वाष्पीकरण होने के बाद बादलों का निर्माण हो जाएगा, और बादलों के निर्माण होने के बाद वर्षा हो जाएगी। तो बादलों का निर्माण होना, वर्षा होना, ये सभी जो प्रक्रियाएं हैं इनको हम मौसमी घटनाओं के नाम से जानते हैं। क्या नाम से जानते हैं? मौसमी घटनाएं। आपके एग्जामिनर, आपके एग्जाम में कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि वह कौन सा मंडल है जहां पर मौसम संबंधित घटनाएं घटित होती हैं। तो मौसम संबंधित घटनाएं जिस मंडल में घटित होती हैं उस मंडल का नाम है क्षोभ मंडल। कौन सा मंडल है? क्षोभ। तो क्षोभ मंडल की पहली विशेषता मौसम संबंधित घटनाएं, मौसम संबंधित या मौसम संबंधी घटनाएं घटित होती हैं। मौसम संबंधित सब घटनाएं घटित होती हैं। अब मौसम संबंधित घटनाओं में हो गया जैसे ओलावृष्टि, बर्फ की बारिश, वर्षा हो गई आपकी, बादलों का बनना, ठीक ना, बादलों का फटना, कोहरा, कुहासा, ये सारी की सारी प्रक्रियाएं क्या होती हैं? सारी की सारी प्रक्रियाएं होती हैं हमारी मौसमी घटनाएं। अब चूंकि यहां पर मौसमी घटनाएं होती हैं इसलिए हम यहां पर वायुयान नहीं उड़ा सकते, इसलिए हम यहां पर वायुयान नहीं उड़ा सकते, ठीक ना। कई बार पूछा जाता है वायुयान कहां नहीं उड़ाए जा सकते, क्षोभमंडल में नहीं उड़ाए जा सकते, मौसमी घटनाएं कहां घटित होती हैं यहां, ठीक ना। अब अगला पॉइंट समझना है, धरातल से इसकी ऊंचाई 13 किलोमीटर तक है कहीं कहीं पर, और कहीं कहीं पर इसकी ऊंचाई जो है वो 18 किलोमीटर तक है। तो इसको समझाने से पूर्व आपको एक शब्द समझना होगा, क्षोभ मंडल को संवहन मंडल, क्षोभ मंडल को संवहन मंडल के नाम से भी जाना जाता है। क्षोभ मंडल को किस नाम से जाना जाता है? तो क्षोभ मंडल को संवहन मंडल के नाम से भी जाना जाता है। अभी संवहन क्या होता है आइए हम समझाते हैं आपको, नेक्स्ट पेज ले लेते हैं। संवहन धाराएं होती हैं, संवहन की एक प्रक्रिया भी होती है। तो संवहन का मतलब होता है जब बाबू टेम्परेचर धरातल की बात कहां की हो रही है, क्षोभमंडल, और क्षोभमंडल में क्या है, धरातल। जब धरातल का टेम्परेचर अधिक होगा तो धरातल पर जो वायु पाई जा रही है वो वायु कैसी हो जाएगी, वो वायु गर्म हो जाएगी। और जब ये वायु गर्म हो जाती है तो इसमें नमी की मात्रा कम होती है, यानी ये कैसी हो जाएगी, हल्की। नमी की मात्रा कम होती है, नमी की मात्रा कम होगी मतलब ये कैसी हो जाएगी, हल्की हो जाएगी, इसमें नमी नहीं होगी। और जो चीज हल्की होती है वो अधिक आयतन घेरती है, और आयतन के साथ ही साथ हल्के होने के साथ ये कहां जाती है, ऊपर जाती है। जो भी चीज हल्की होती है वो ऊपर। हम आमतौर पर कोई आपके पास हॉल है या कोई आपके पास कमरा है, और अगर हम आपसे कहें जो आपका रूम है, कमरा है, उसमें आपको एग्जॉस्ट फैन लगाना है, एग्जॉस्ट फैन आप कहां लगाएंगे, ऊपर लगाएंगे या नीचे लगाएंगे? ऊपर, क्योंकि कमरे की जो गर्म वायु होगी, कमरे की जो गर्म वायु होगी वो हमेशा कहां रहेगी, ऊपर। और वो एग्जॉस्ट फैन क्या करेगा, उस गर्म वायु को कहां निकाल देगा, उसको गर्म निकाल बाहर निकाल देगा। तो जो चीज हल्की होती है वो ऊपर जाएगी, ऊपर उठेगी। और वायु के ऊपर उठने की प्रक्रिया को एक नाम दे दिया जाता है, और वायु के ऊपर उठने की प्रक्रिया को एक नाम दे दिया जाता है आरोहण। क्या नाम दे दिया जाता है? वायु के ऊपर उठने की प्रक्रिया को एक नाम दे दिया गया, और नाम क्या दे दिया गया, नाम दे दिया गया आरोहण की, ठीक ना। चलिएगा आप समझिएगा, जब वायु गर्म होकर ऊपर उठती है तो वायु के गर्म होकर ऊपर उठने की इस प्रक्रिया को, ऊपर उठने की प्रक्रिया को आरोहण कहा जाता है। और जब वायु गर्म होने के बाद ऊपर की ओर जाती है तो इस प्रक्रिया को, गर्म होना और उसके साथ नमी की मात्रा में कम होना, तो इस प्रक्रिया को हम एक नाम और दे देते हैं संवहन। तो संवहन की प्रक्रिया मतलब क्या है, वायु जब गर्म हो जाएगी तो धीरे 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 वायु ऊपर उठती है। तो जब धीरे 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 वायु ऊपर उठेगी उसी को हम वायु का आरोहण या उसी प्रक्रिया हम वायु का संवहन नाम दे देंगे। क्या नाम दे देंगे? संवहन। अब बताइएगा संवहन की प्रक्रिया के लिए क्या होना आवश्यक है? तो संवहन की प्रक्रिया के लिए तापमान का अधिक होना आवश्यक है। और तापमान सबसे अधिक जिस मंडल का होता है उस मंडल का नाम है क्षोभ मंडल, क्योंकि सूर्य की किरणें, मान लीजिएगा क्षोभ मंडल धरातल, सूर्य की किरणें सभी मंडलों को भेदते हुए, सभी मंडलों से गुजरते हुए धरातल पर आती हैं। और धरातल क्या करता है, कुछ मात्रा में ऊर्जा को अवशोषित करता है और कुछ मात्रा में ऊष्मा को परावर्तित कर देता है। तो जब धरातल ऊष्मा को अवशोषित करेगा तो निश्चित सी बात है, जब धरातल ऊष्मा को अवशोषित करेगा तो धरातल का टेम्परेचर बढ़ जाएगा, और जब धरातल का टेम्परेचर बढ़ जाएगा तो वहां की वायु गर्म हो जाएगी, ठीक ना। अब समझिएगा, अगर मैं आपसे कहूं कि वायु के गर्म होने के लिए या संवहन के लिए, वायु के गर्म होने के लिए या संवहन की प्रक्रिया के लिए क्या होना आवश्यक है?
क्या होना आवश्यक है? क्या होना आवश्यक है? तापमान अधिक होना आवश्यक है, तापमान अधिक होना आवश्यक है, ठीक है ना, बात समझिएगा। तो अगर हम कहें हमारी पृथ्वी है, इस पृथ्वी पर सबसे अधिक तापमान कहां पर है? तो पृथ्वी पर सबसे अधिक तापमान तो होता है जीरो डिग्री अक्षांश पर, यानी सबसे अधिक तापमान कहां पर होता है? तो सबसे अधिक तापमान होता है विषुवत रेखा पर। और सबसे कम तापमान कहां पर होता है? तो 90 डिग्री एन पर, और साथ ही साथ कहां पर? साथ ही साथ 90 डिग्री एस। तो 90 डिग्री एन मतलब कौन सा ध्रुव? तो 90 डिग्री एन मतलब उत्तरी ध्रुव, 90 डिग्री एन मतलब उत्तरी ध्रुव, और 90 डिग्री एस मतलब कौन सा ध्रुव? तो 90 डिग्री एस मतलब दक्षिणी ध्रुव। यानी यहां पर टेम्परेचर अधिक होगा, और जैसे जैसे ऊपर की ओर जाएंगे, जैसे जैसे यहां से हम ऊपर की ओर जाएंगे तापमान में कमी आएगी, जैसे जैसे नीचे की ओर जाएंगे तापमान में कमी आएगी। तो विषुवत रेखा से या तो हम ऊपर की ओर जाएंगे तब तापमान में कमी आएगी, और साथ ही साथ विषुवत रेखा से जब हम नीचे की ओर जाएंगे तब तापमान में कमी आएगी। तो बताइएगा जहां का तापमान अधिक होगा वहां की वायु अधिक मात्रा में गर्म होगी, और जब वहां की वायु अधिक मात्रा में गर्म होगी तो वो अधिक ऊंचाई तक जाएगी। तो वायु कहां पर अधिक ऊंचाई तक जाएगी? विषुवत रेखा पर। यानी विषुवत रेखा पर जब वायु अधिक ऊंचाई तक ऊपर जाएगी तो यहां पर संवहन की प्रक्रिया अधिक होगी। यहां पर संवहन की प्रक्रिया क्या होगी? यहां पर संवहन की प्रक्रिया अधिक होगी। और जहां पर वायु कम, यहां पर कम टेम्परेचर है, और कम टेम्परेचर होने के कारण संवहन की प्रक्रिया कम होगी, संवहन की प्रक्रिया कम होगी, यानी वायु कम ऊंचाई तक जाएगी। तो अगर हम बात करें तो विषुवत रेखा पर संवहन धाराएं या संवहन वायु या वायु अधिक ऊंचाई तक जाएगी और विषुवत रेखा पर वायु कम ऊंचाई तक जाएगी। यही कारण है, यही कारण है कि विषुवत रेखा पर ए है हमारी, यहां पर हम मान लेते हैं विषुवत रेखा जीरो डिग्री और यहां पर मान लेते हैं 90 डिग्री। तो जैसे जैसे विषुवत रेखा से हम 90 डिग्री की ओर जाते हैं तापमान में कमी आएगी। तो यहां पर तापमान सबसे अधिक होगा कहां पर? जीरो डिग्री पर। तो यहां की वायु अधिक ऊंचाई तक जाएगी, और जैसे जैसे विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर बढ़ते जाएंगे तापमान में कमी आती जाएगी, और तापमान में कमी आने के कारण जो पवनें ऊपर जा रही हैं या जो हवा ऊपर जा रही है उसकी भी ऊंचाई में क्या आती जाएगी? कमी। यानी जो क्षोभ मंडल होगा, चूंकि क्षोभ मंडल में वायु गर्म होकर ऊपर जाती है, इसलिए इसको एक नाम और दे दिया गया, नाम दे दिया गया संवहन मंडल। और संवहन मंडल में यानी क्षोभ मंडल में विषुवत रेखा पर अधिक तापमान होने के कारण वायु अधिक ऊंचाई तक जाएगी, अर्थात संवहन मंडल की ऊंचाई विषुवत रेखा पर अधिक होगी। और 90 डिग्री पर तापमान कम होने के कारण, ध्रुवों पर तापमान कम होने के कारण वायु अधिक ऊंचाई तक नहीं जाएगी, और जब वायु अधिक ऊंचाई तक नहीं जाएगी तो यहां पर ऊंचाई क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। किसकी? क्षोभ मंडल की। तो क्षोभ मंडल की ऊंचाई सामान्यतः ध्रुवों पर कम पाई जाएगी और विषुवत रेखा पर अधिक पाई जाती है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, क्षोभ मंडल की ऊंचाई सबसे अधिक कहां पर पाई जाएगी? विषुवत रेखा पर, ठीक ना। कहां कम पाई जाएगी? कहां कम पाई जाएगी? तो कम कहां पाई जाती है? कम पाई जाती है आपकी ध्रुवों पर।
आपसे कह देगा कि विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर क्षोभ मंडल की ऊंचाई में क्या परिवर्तन आएगा, कम होगी। विषुवत रेखा पर अधिक होती है लगभग 18 किलोमीटर और ध्रुवों पर लगभग कितनी होती है, 13 किलोमीटर। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे विषुवत रेखा से ध्रुव की ओर जाएंगे तापमान में कमी आएगी, ठीक ना। चलिए, तो संवहन मंडल कहते हैं जीरो डिग्री पर ऊंचाई अधिक, जीरो डिग्री पर ऊंचाई अधिक, जीरो डिग्री पर ऊंचाई अधिक और 90 डिग्री पर, 90 डिग्री पर ऊंचाई कम, 90 डिग्री पर ऊंचाई क्या हो जाएगी, कम, ठीक ना। चलिए, तो इसको बना लीजिएगा, फिर आगे बढ़ा जाए, बनाइए इसे, ठीक ना। तो हमारा एक क्षोभ मंडल है, मौसम संबंधित घटनाएं होंगी, वायुयान नहीं उड़ाए जाएंगे, संवहन मंडल भी कहते हैं, जीरो डिग्री पर ऊंचाई अधिक और 90 डिग्री पर ऊंचाई कम। अब देखिएगा, ये क्षोभ मंडल है, क्षोभ मंडल के बाद समताप मंडल है। तो समताप मंडल और क्षोभ मंडल के मध्य में एक रेखा होती है जिसका नाम है क्षोभ सीमा। तो क्षोभ सीमा क्या करती है, क्षोभ सीमा समताप मंडल को, क्षोभ सीमा समताप मंडल को क्षोभ मंडल से क्या कर देती है, अलग कर देती है। तो क्षोभ मंडल को समताप मंडल से अलग करने वाली रेखा का नाम क्या है या अलग करने वाली सीमा का नाम क्या है, क्षोभ सीमा। क्या नाम है, क्षोभ सीमा। अब हम कहां पर आ जाएंगे, क्षोभ सीमा से समताप मंडल पर। इसको मैं मिटा दे रहा हूं। हमारा आता है कौन सा मंडल, समताप मंडल, स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक ना। अगर हम बात करें कि समताप मंडल कहां से कहां तक होता है, तो समताप मंडल का जो विस्तार है वो क्षोभ सीमा से समताप सीमा तक होता है। तो अगर हम इसके विस्तार की बात करें कि इसका विस्तार कहां से कहां तक है, तो इसका जो विस्तार है वो क्षोभ सीमा से समताप सीमा तक, क्षोभ सीमा से कहां तक, समताप सीमा तक। क्षोभ सीमा से समताप सीमा तक के क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता है, तो क्षोभ सीमा से समताप सीमा तक के क्षेत्र को हम समताप मंडल के नाम से जानेंगे। अब चूंकि क्षोभ मंडल की ऊंचाई ध्रुव पर अधिक होती है, तो यहां पर समताप मंडल में क्या हो जाएगा कि ध्रुवों पर ऊंचाई कम होगी, सॉरी ध्रुवों पर ऊंचाई अधिक होगी और विषुवत रेखा पर ऊंचाई कम होगी। अंडरस्टैंडिंग की बात है भाई, अगर एक जगह अधिक है तो दूसरी जगह कम होगी, ठीक ना। आप देखिएगा यहां पर आपको समताप मंडल में एक शब्द समझना है, सम ताप। सम का मतलब समान है, सम का मतलब समान है, और ताप का मतलब क्या है, ताप का मतलब तापमान है, समान तापमान, एक समान तापमान। चूंकि समताप मंडल में एक समान तापमान पाया जाता है, एक समान क्या पाया जाता है? एक समान तापमान पाया जाता है। और एक समान तापमान पाए जाने के कारण मौसमी घटनाएँ नहीं घटती, मौसमी घटनाएँ नहीं घटती। और मौसमी घटनाएँ नहीं घटती हैं तो यहाँ पर जो आसमान है, आसमान एकदम स्वच्छ होगा, साफ होगा। और जब आसमान एकदम स्वच्छ और साफ होगा तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर वायुयान उड़ाते हैं। यहाँ पर क्या करते हैं, तो यहाँ पर हम वायुयान उड़ाते हैं। क्या करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर हम वायुयान उड़ा देते हैं। तो वह कौन सा मंडल है, वह कौन सा मंडल है जहाँ पर वायुयान उड़ाए जाते हैं? तो वायुयान जिस मंडल में उड़ाए जाते हैं उस मंडल का नाम क्या है, उस मंडल का नाम है समताप मंडल। और चूँकि यहाँ पर वायुयान उड़ाए जाते हैं, ठीक है ना, तो यहाँ पर वायुयान के साथ साथ गुब्बारे जो आज तक कल आपने देखा जो बैलून चलते हैं जिनमें एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाया जाता है। इतना बनाइएगा, फिर हम इसको थोड़ा साफ करेंगे और चीजें समझानी है। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिएगा। चले, ये जो समताप मंडल है, इस समताप मंडल में, समताप मंडल में एक यहाँ पर ओजोन गैस से निर्मित एक परत पाई जाती है जिसका नाम है ओजोन परत। तो समताप मंडल में ओजोन परत पाई जाती है। कौन सी परत? ओजोन परत। और ओजोन परत पाए जाने के कारण इसको ओजोन मंडल के नाम से भी जाना जाता है। ओजोन परत पाए जाने के कारण इसको किस नाम से जानते हैं हम? ओजोन मंडल के नाम से भी जानते हैं। ओजोन परत ओ थ्री की बनी होती है, ओजोन उसका फॉर्मूला होता है। ओजोन परत, ओजोन परत करती क्या है? अगर हम ओजोन परत के हम कार्य की बात करें तो ओजोन परत का कार्य क्या होता है? यह सूर्य से आने वाली, सूर्य से आने वाली, सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को, पराबैंगनी, सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को, पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है। पराबैंगनी किरणों को क्या कर लेती है? पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करती है, ठीक है ना। सूर्य से हानिकारक पराबैंगनी किरणें आती हैं तो इनको यह अवशोषित करने का कार्य करती है। यदि पराबैंगनी किरणें धरातल पर आ गई, जहाँ पर हम और आप रहते हैं, यदि पराबैंगनी किरणें क्षोभमंडल में आ जाती हैं, क्षोभमंडल में आ जाती हैं तो उनसे कई प्रकार के अनुवांशिक बीमारियाँ उत्पन्न हो जाएँगी, जैसे त्वचा रोग, कैंसर, ठीक है ना। साथ ही साथ हमारे पृथ्वी का टेम्परेचर दिन प्रतिदिन बढ़ने लगेगा। साथ ही साथ हमारे पृथ्वी का टेम्परेचर दिन प्रतिदिन बढ़ने लगेगा। तो क्षोभमंडल में, सॉरी, समताप मंडल में जो ओजोन लेयर है वो यही कार्य करती है, यहाँ तक आने वाली पराबैंगनी किरणों को रोकती है। इस ओजोन परत में अंटार्कटिका के क्षेत्र में एक छिद्र हो गया है, जिसको फोरमैन नामक व्यक्ति के द्वारा सबसे पहले देखा गया था। फोरमैन नामक व्यक्ति के द्वारा अंटार्कटिका में, अंटार्कटिका महाद्वीप में होने वाले ओजोन छिद्र को देखा गया। और इसी के संदर्भ में कनाडा के मॉन्ट्रियल शहर में, इसी के संदर्भ में कनाडा देश है और कनाडा में एक शहर है मॉन्ट्रियल शहर। कनाडा के मॉन्ट्रियल, कनाडा के मॉन्ट्रियल शहर में 16 सितंबर 16 सितंबर 1987 में, 16 सितंबर 1987 में क्या किया गया? 16 सितंबर 1987 में यहाँ पर एक कार्य किया गया और यहाँ पर क्या किया गया, यहाँ पर एक सम्मेलन बुलाया गया और यहाँ पर जो सम्मेलन बुलाया गया वो चूँकि ओजोन परत के संरक्षण से था, ओजोन परत के संरक्षण से था, तो उस सम्मेलन को मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कहा गया। क्या नाम दे दिया गया? नाम दे दिया गया मॉन्ट्रियल संधि या मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, मॉन्ट्रियल संधि या मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कहा गया। तो अगर आपसे पूछे कि ओजोन परत के संरक्षण के लिए कौन सा सम्मेलन बुलाया गया था, तो मॉन्ट्रियल, कहां पर? कनाडा में। सन है 1987। सन कौन सा है? तो सन यहां पर है 1987। ये बात आपको याद रखनी है। दूसरी बात, चूंकि ये 16 सितंबर को बुलाया गया था, इसलिए अंतरराष्ट्रीय स्तर पर 16 सितंबर को, 16 सितंबर को या इंग्लिश में 16 सितंबर को हम क्या करते हैं, हम अंतरराष्ट्रीय ओजोन दिवस मनाते हैं। क्या मनाते हैं? इंटरनेशनल ओजोन डे, ठीक ना, अंतरराष्ट्रीय ओजोन दिवस मनाया जाता है इस दिन, अंतरराष्ट्रीय ozone day, O Z O N E, अंतरराष्ट्रीय ओजोन डे मनाया जाता है, ठीक है ना, अंतरराष्ट्रीय ओजोन दिवस मनाया जाता है, ठीक है ना। चलिए बना लीजिएगा जल्दी से, स्क्रीनशॉट लीजिएगा इसका, स्क्रीनशॉट लीजिएगा इसका, चलो ठीक ना। अगला देखिएगा, ये समताप मंडल हो गया। अब अगर हम बात करें समताप मंडल और मध्य मंडल के बीच में यहाँ पर एक सीमा होती है। समताप मंडल और मध्य मंडल को अलग करने वाली जो सीमा है, इस सीमा का नाम है समताप सीमा। उसके बाद समताप मंडल के बाद एक मंडल आता है जिसका नाम मध्य मंडल। मध्य मंडल में आपको कुछ नहीं पढ़ना है, ज्यादा इसके बारे में कुछ है नहीं। इसमें बस इतना ही याद रखना है कि जैसे जैसे मध्य मंडल में ऊंचाई बढ़ती है वैसे वैसे तापमान में कमी आती है। जैसे जैसे मध्य मंडल में ऊंचाई बढ़ती जाएगी वैसे वैसे तापमान में कमी आ जाती है। तो अगला जो मंडल है हमारा मध्य मंडल, और मध्य मंडल को इंग्लिश में क्या कहते हैं तो mesosphere, M I S O S P H E R E, mesosphere कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मीजोस्फीयर। और इसमें आपको एक बात याद रखनी है, ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ, ऊंचाई बढ़ने पर तापमान में कमी आती है। ऊंचाई बढ़ने पर तापमान में क्या आती है? तो ऊंचाई बढ़ने पर तापमान में कमी आती है। कहां पर? मध्य मंडल में। कहां पर? मध्य मंडल में, ठीक ना। चलिए जल्दी से इसको लीजिएगा, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
ठीक है ना, बस इसमें और कुछ याद नहीं रखना आपको। मध्य मंडल के बाद हम अगले मंडल की ओर बढ़ते हैं और मध्य मंडल के बाद जो हमारा नेक्स्ट मंडल है उसका नाम है आयन मंडल। आयन मंडल, और आयन मंडल को इंग्लिश में I O N O S P H E R E कहा जाता है। आयनोस्फीयर क्या कहा जाता है? आयन मंडल को इंग्लिश में आयनोस्फीयर कहा जाता है। हम अगर बात करें आयन मंडल की तो आयन मंडल में आयन पाए जाते हैं। आयन मंडल में आयन पाए जाते हैं। और अगर हम आयन की बात करें तो आयन दो प्रकार के होते हैं, एक धनायन और दूसरा ऋणायन। आयन दो प्रकार के होते हैं, एक धनायन, धनायन, धनायन होता है और दूसरा ऋणायन, ठीक ना। तो आयन मंडल में क्या पाए जाते हैं? आयन। और आयन मंडल में आयन पाए जाने के कारण ही क्या स्थापित किए जाते हैं? यहाँ पर हम सैटेलाइट अपने उपग्रह स्थापित करते हैं। तो आयन पाए जाने के कारण ही यहाँ पर उपग्रह, उपग्रह स्थापित किए जाते हैं। कोई भी उपग्रह जिसको हम इंग्लिश में उपग्रह, कोई भी उपग्रह, उपग्रह को इंग्लिश में सैटेलाइट कहते हैं, उपग्रह वहीं पर स्थापित किए जाएँगे जहाँ पर उसको कार्य करने के लिए ऊर्जा मिलती है। अब बताइएगा, हम ऊपर उपग्रह लगाएँगे, उपग्रह एक तभी कार्य करेगा जब उसको ऊर्जा मिलेगी। और उपग्रह में ऊर्जा के लिए हम ऐसा तो है नहीं कि यहाँ नीचे से ऊपर तक तार, तार ले जाएँगे, तार जो वायर होती है आपकी, ऐसा तो नहीं कर सकते ना। तो हम उपग्रह में क्या कर देते हैं, हम उपग्रह में बैटरी लगा देते हैं, बैटरी, ठीक ना, शुष्क बैटरियाँ। तो जब हम बैटरी लगा देंगे तो बैटरी तभी कार्य कर पाएगी। बैटरी तभी कार्य करती है जब उसमें एक प्लस होता है और एक माइनस होता है, यानी एक एनोड होता है, एक कैथोड होता है, यानी एक आयन धनायन होता है और एक आयन जो होता है वो ऋणायन होता है। चूँकि ये सारी सुविधाएँ आयन मंडल में, इसलिए आयन मंडल में हम क्या स्थापित कर देते हैं, आयन मंडल में हम स्थापित कर देते हैं अपने क्या <clears throat> उपग्रह, ठीक ना। चलेगा, समझिएगा, हमारी एक किरण होती है जिसका नाम है रेडियो रेज। अगर हम बात करें कि हमारे सेल फोन या मोबाइल फोन में जो तरंगें यूज होती हैं उनका नाम क्या है, तो मोबाइल फोन में यही तरंगें आपकी यूज की जाती हैं, ठीक ना। आप मान लीजिएगा ए हैं आप और एक बी वाले बंदे को आपको कॉल लगानी है, तो ऐसा नहीं होता है कि आपने ए को बी से कॉल लगा दी तुरंत लग जाता है, ऐसा नहीं होता है। सबसे पहले जहाँ पर आप हैं जिस क्षेत्र में, वहाँ पर एक टावर होगा, आपके मोबाइल फोन से निकली हुई सूचनाओं को ये रिसीव करेगा और इसका जो ट्रांसमीटर होगा वो सूचनाओं को उपग्रह के पास भेजेगा। कहां भेजेगा? उपग्रह। उपग्रह में भी एक रिसीवर और एक ट्रांसमीटर होगा। ये रिसीवर आपकी सूचनाओं को रिसीव करेगा और ट्रांसमीटर उस व्यक्ति की, उस व्यक्ति की फ्रीक्वेंसी को ढूंढती हैं जिसको आपने कॉल किया है, उस व्यक्ति की फ्रीक्वेंसी को ढूंढती हैं जिसको आपने क्या किया है, जिसको आपने कॉल किया है। तो मान लीजिएगा वो व्यक्ति यहाँ पर है, तो जहाँ पर ये व्यक्ति है यहाँ पर एक टावर होगा, तो यहाँ से उपग्रह से सूचनाएँ इस ट्रांस जो टावर है इसका रिसीवर रिसीव करेगा और ट्रांसमीटर उस व्यक्ति के पास इन सूचनाओं को भेजेगा। तो इस व्यक्ति का रिसीवर रिसीव करेगा और ट्रांसमीटर क्या करेगा, यहाँ से सूचना यहाँ भेजेगा, यहाँ से यहाँ भेजेगा, यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ। इतनी प्रोसेस होती है, इतनी सारी प्रक्रिया होती है। आपने कई बार देखा होगा, अगर आपके मोबाइल फोन में नेटवर्क नहीं आ रहे होंगे, यदि आपके मोबाइल फोन में नेटवर्क नहीं आ रहे होंगे तो कॉल नहीं लगती है। और कई बार जब हमारे मोबाइल फोन में नेटवर्क नहीं आते हैं तो हम ऊपर की ओर भागते हैं, ऊपर ऐसे दिखाते हैं अपना मोबाइल। ऐसे क्यों दिखाते हैं? क्योंकि टावर नहीं मिल रहा, उसे सिग्नल नहीं मिल रहा, तो हम सिग्नल मिलाते हैं। या जिस एरिया में टावर नहीं लगाया जाते वहां देखिएगा संचार व्यवस्था क्या हो जाती है, स्थापित नहीं हो पाती। एक प्रश्न पूछा जाता है कि मोबाइल फोन में कौन सी तरंग यूज की जाती है? रेडियो। रेडियो तरंगें किस मंडल से परावर्तित होकर धरातल पर आती हैं? किस मंडल से कहां जाती हैं? उपग्रह, और उपग्रह से लौटकर वापस आ जाती हैं। और उपग्रह किस मंडल में स्थापित किए जाते हैं? तो उपग्रह आपके स्थापित किए जाते हैं आयन मंडल में। तो अगर आपसे प्रश्न ये बनता है कि रेडियो तरंगें या संचार तरंगें, कौन सी तरंगें? रेडियो तरंगें या संचार तरंगें, रेडियो तरंग या संचार तरंग, रेडियो तरंग या संचार तरंग किस मंडल से परावर्तित होकर धरातल पर आती? आयन। तो रेडियो तरंग या संचार तरंग आयन मंडल से परावर्तित होकर, आयन मंडल से परावर्तित होकर, आयन मंडल से क्या होकर, परावर्तित होकर धरातल पर लौट आती हैं, धरातल, धरातल पर लौट आती हैं, धरातल पर लौट आती हैं, ठीक ना। चलिए बनाइए जल्दी से। ये आयन मंडल है आपका, कौन सा मंडल है? आयन मंडल है, ठीक ना। चलिए अब आयन मंडल के ऊपर देखेंगे तो आपको एक मंडल और दिखाई दे रहा होगा, बाह्य मंडल। तो वायुमंडल की जो सबसे ऊपरी परत है, वायुमंडल का जो सबसे ऊपरी मंडल है, उस मंडल को किस नाम से जानते हैं? उस मंडल को हम बाह्य मंडल के नाम से जानते हैं। किस मंडल के नाम से जानते हैं? जानते हैं बाह्य मंडल। और अगर हम बात करें बाह्य मंडल की तो इंग्लिश में इसको आउटोस्फीयर कहते हैं, O U T O S P H E R E, outosphere. किस नाम से जानते हैं? तो आउटोस्फीयर के नाम से जानते हैं। तो बाह्य मंडल में पहला पॉइंट तो यही हो जाएगा, वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत। वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत को हम बाह्यमंडल के नाम से जानते हैं। इस बाह्यमंडल में अक्रिय एवं हल्की गैसें पाई जाती हैं, अक्रिय एवं हल्की गैसें। जो भी चीज हल्की होगी वो ऊपर होगी, हमने आपको बताया है। तो यहां पर अक्रिय एवं हल्की गैसें पाई जाती हैं, कौन सी गैस? अक्रिय एवं हल्की गैस पाई जाती है। और जो चीज हल्की होती है मैंने बताया आपको वो ऊपर पाई जाती है। अगर हम बात करें अक्रिय गैसों की, तो अक्रिय गैसें ऐसी गैसों को कहा जाता है जो किसी दूसरे गैस के साथ क्रिया ना करें, जैसे आर्गन, जैसे नियॉन, जैसे क्रिप्टॉन, जैसे argon, neon, krypton, radon, xenon, helium. ये सभी के सभी किस प्रकार की गैसें हैं? तो ये सभी के सभी आपकी अक्रिय गैस है, ठीक ना। तो ये आपका कौन सा मंडल है? ये आपका बाह्य मंडल है, ठीक ना। चलेगा। तो ये हमारा जो है ये बैच जो हम जिसका प्रमोशन कर रहे हैं, डेमो दे रहे हैं, ये Super Tet का बैच है। और यदि आप इसमें प्रवेश लेकर मास्टर बनना चाहते हैं, अध्यापक बनना चाहते हैं एक अच्छी रैंक के साथ, तो आपको अभी तुरंत अपने मोबाइल फोन से 9125 अपने, अपने मोबाइल फोन से nine one two five four two four two three nine three six, three nine three six, ठीक ना। ये हमारा नंबर है nine one two five, nine one two five four two three nine three six. इस नंबर पर आपको WhatsApp के माध्यम से Super Tet या एस टेट एंट्री लिखकर सेंड कर देना है। एस टेट एंट्री लिखकर आपको सेंड कर देना है। हमारी टीम आपसे संपर्क करेगी और आपको एडमिशन दे दिया जाएगा, ठीक है ना। तो आप यकीन मानिए इस बात का, आपको इलाहाबाद या उत्तर भारत की सबसे अच्छी टीम के द्वारा पढ़ाया जाएगा और निश्चित रूप से आप सफल होंगे, ठीक है मित्रों। तो आज यहीं रखते हैं, इसके आगे नेक्स्ट वीडियो में।